इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मॉडल फर्स्ट अप्रोच के बारे में Entity Framework का। पिछले दो वीडियो में हम लोग ऑलरेडी Code First अप्रोच और database first अप्रोच पढ़ चुके हैं और इन दोनों अप्रोच में बहुत सारे बेसिक टर्म को भी हम लोग कवर किए। बट मॉडल फर्स्ट अप्रोच में हम लोग थोड़ा सा एक्स्ट्रा करेंगे, जैसे हम लोग कुछ रिलेशनशिप बनाएंगे, टेबल बनाएंगे। तो चलिए हम लोग एक अपना demo प्रोजेक्ट बनाते हैं। प्रोजेक्ट बनाने के लिए Visual Studio में फाइल, न्यू प्रोजेक्ट, और इस विंडो में आप जाइए वेब पे और फिर यहाँ पे ASP.NET MVC 4 web application choose कीजिए और अपना लोकेशन यहाँ पे आप सिलेक्ट कीजिए और ओके कीजिए। इस प्रोजेक्ट टेम्पलेट में हम लोग इंटरनेट एप्लीकेशन चूज करेंगे। पिछले वीडियोस में हम लोग एम्प्टी टेम्पलेट से कर चुके हैं, इसमें थोड़ा सा अलग करते हैं इंटरनेट एप्लीकेशन। इस टेम्पलेट से ये होगा कि हमको अकाउंट से रिलेटेड मॉडल्स और उसका व्यूज़ मिलेगा और फिर हमको होम कंट्रोलर मिल जाएगा और उसका व्यूज़ भी मिल जाएगा, इसलिए हम लोग को कुछ एक्स्ट्रा सेटअप नहीं करना पड़ेगा। चलिए हम लोग यहाँ पे ओके क्लिक करते हैं। ये आपका प्रोजेक्ट क्रिएट करेगा और ये मेरा प्रोजेक्ट बन गया। चलिए सॉल्यूशन एक्सप्लोरर में कुछ चीज़ देखते हैं। जैसे हम कंट्रोलर में यहाँ देख सकते हैं अकाउंट कंट्रोलर, होम कंट्रोलर, और फिर यहाँ पे आप व्यूज़ में देख सकते हैं अकाउंट से रिलेटेड व्यूज़ और होम से रिलेटेड व्यूज़, ये दोनों फोल्डर के अंदर में हम लोग को मिल गया। इसके लिए हम लोग को कुछ अब एक्स्ट्रा काम नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट हम लोग चलते हैं और अपना मॉडल बनाते हैं। एक और चीज़ आप यहाँ नोटिस कर सकते हैं, रेफरेंसेस में आपका एंटिटी से रिलेटेड लाइब्रेरी भी आपको यहाँ पे मिल चुका है। चलिए हम लोग मॉडल एक ऐड करते हैं अपने प्रोजेक्ट में। इसके लिए मॉडल पे राइट क्लिक कीजिए, ऐड, और फिर यहाँ पे न्यू आइटम पे जाइए। इस विंडो में आप डेटा पे जाइए और ये ADO.NET Entity data model को सिलेक्ट कीजिए। आप यहाँ पे नाम चेंज कर सकते हैं, हम यहाँ इसको डिफ़ॉल्ट रहने देते हैं और फिर आप ऐड पे क्लिक कीजिए। इस विंडो में हम लोग डेटाबेस से अपना मॉडल नहीं बनाएंगे, ये ऑलरेडी हम लोग database first अप्रोच में पढ़ चुके हैं। यहाँ पे हम लोग एम्प्टी मॉडल सेलेक्ट करेंगे और फिर आप यहाँ पे फिनिश क्लिक कीजिए और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको ब्लैंक एक डेटा मॉडल डिजाइनर हमको मिल गया। यहाँ पे हम लोग अपना मॉडल का स्केचिंग करेंगे। इसके लिए हम राइट क्लिक यहाँ पे करेंगे, फिर ऐड में जाएंगे और Entity पे क्लिक करेंगे। इस विंडो में हम लोग अपने Entity का नाम स्टूडेंट रखते हैं और आप यहाँ देख सकते हैं Entity सेट नेम अपने आप प्लूरल हो जा रहा है। यहाँ पे कुछ और देख सकते हैं, जैसे आईडी नाम का एक प्रॉपर्टी ऑटोमेटिकली इस Entity में ऐड होगा जो प्राइमरी की का रोल करेगा और ये इसका प्रॉपर्टी टाइप होगा int 32। चलिए इसके लिए अब ओके क्लिक कीजिए और आप देख सकते हैं यहाँ पे आईडी प्रॉपर्टी हमको एक बाय डिफ़ॉल्ट मिल गया। अभी हम लोग आईडी को यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं और इंसर्ट की प्रेस करेंगे कीबोर्ड पे, आपको एक नया प्रॉपर्टी मिलेगा।
हम यहाँ पे नेम दे देते हैं और ऐसे भी आप कर सकते हैं, राइट क्लिक कीजिए, ऐड और स्केलर प्रॉपर्टी, आपको फिर एक प्रॉपर्टी मिलेगा। यहाँ पे हम लोग एड्रेस दे देते हैं और चलिए इसको सिंपल रखते हुए एक दूसरा Entity बनाते हैं हम लोग। इसके लिए फिर राइट क्लिक कीजिए, ऐड और Entity कीजिए। यहाँ पे आप मार्क दे दीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी प्लूरल हो गया और सेम यहाँ पे भी आईडी फील्ड इस Entity में एक होगा जो प्राइमरी की होगा। इसको आप ओके क्लिक कीजिए। यहाँ पे हमको मिल गया मार्क्स का Entity. यहाँ पे फिर इंसर्ट कीजिए और सब्जेक्ट यहाँ पे दे दीजिए और फिर एक और फील्ड इसमें ऑब्टेन मार्क दे दीजिए। तो चलिए हम लोग का दो Entity यहाँ पे बन गया। अब हम लोग इस दोनों Entity में यानी दोनों टेबल में हम लोग रिलेशनशिप बनाते हैं। इसके लिए हम राइट क्लिक करेंगे, ऐड न्यू पे जाएंगे और यहाँ पे एसोसिएशन ऑप्शन आप देख सकते हैं, इस पे आप क्लिक कीजिए। इस विंडो में आप देख सकते हैं एसोसिएशन नेम, स्टूडेंट और मार्क्स, ये बहुत ही अच्छा है। और हम लोग कुछ ऐसा रिलेशनशिप चाहेंगे जैसे हर स्टूडेंट के लिए मार्क्स Entity में बहुत सारा मार्क्स हो। इसके लिए हमको वन टू मैनी रिलेशनशिप चाहिए। आप देख सकते हैं ये आपका Entity Framework ऑटोमेटिकली ये आपके लिए क्रिएट कर दिया है, जैसे हर स्टूडेंट के लिए यहाँ पे मेनी मार्क्स होगा। एक और चीज़ आप देख सकते हैं नेविगेशन प्रॉपर्टी, यहाँ पे स्टूडेंट टेबल में एक नया फील्ड ऐड होगा नेविगेशन प्रॉपर्टी मार्क्स, और यहाँ पे फिर एक मार्क Entity में एक नेविगेशन प्रॉपर्टी ऐड होगा स्टूडेंट। ये बस दो टेबल को दिखाने के लिए होता है, इसका कुछ डेटाबेस या उसके रिकॉर्ड्स पे कुछ इसका इफेक्ट नहीं पड़ता है। एक और चीज़ है यहाँ पे फॉरेन की है, जो मार्क्स टेबल में जो मार्क Entity है उसमें एक फील्ड नया ऐड होगा। तो ये बताएगा कि हर मार्क्स के लिए कुछ रिलेशनल डेटा और स्टूडेंट में होना चाहिए। इसका मतलब कि यदि आपके स्टूडेंट Entity में यदि कोई रिकॉर्ड नहीं है तो आप मार्क में एंट्री नहीं कर सकते हैं। मतलब एटलीस्ट एक रिकॉर्ड होना चाहिए स्टूडेंट Entity में, तभी हम उसका मार्क्स इंटर कर सकते हैं मार्क्स Entity में। और ये मेरा हर चीज़ यहाँ पे सेटअप हो गया। आप ओके क्लिक कीजिए और आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा वन टू मेनी रिलेशनशिप बन गया दोनों ये Entity के बीच में। आप इस मॉडल पे देख सकते हैं स्टूडेंट मॉडल में आपको एक नेविगेशन प्रॉपर्टी मिला मार्क्स, और मार्क्स Entity में आपको मिला एक नेविगेशन प्रॉपर्टी स्टूडेंट। और जो प्राइमरी की हम लोग यहाँ पे फॉरेन की रिलेशनशिप जो हम लोग एसोसिएशन बनाते समय देखे थे, जो मार्क्स टेबल में एक नया फील्ड ऐड हुआ वो यहाँ पे है स्टूडेंट आईडी। तो चलिए इस मॉडल से हम लोग डेटाबेस बनाते हैं। डेटाबेस बनाने का बहुत सारा तरीका हो सकता है। चलिए हम लोग एक डेटाबेस पहले हम लोग सेटअप करते हैं इस एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो में। इसके लिए डेटाबेस पे राइट क्लिक कीजिए, न्यू डेटाबेस, और यहाँ पे डेटाबेस हम लोग देते हैं स्कूल।
और फिर आप डेटाबेस नेम स्कूल देने के बाद आप ओके क्लिक कीजिए। ये एक नया डेटाबेस आपके लिए ऐड करेगा और इसी डेटाबेस में जो स्कूल डेटाबेस मेरा बना, इसी में हम लोग अपने Entity Framework को के टेबल को बनाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी कोई टेबल नहीं है। तो चलिए हम लोग कुछ इसमें यहाँ पे अब मॉडल पे राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप एक ऑप्शन देखिएगा जनरेट डेटाबेस फ्रॉम मॉडल, इस पे आप क्लिक कीजिए। इस विंडो में आप जाइए न्यू कनेक्शन पे और फिर यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर सेलेक्ट करके कंटिन्यू कीजिए। इस विंडो में आप अपना सर्वर नेम सेलेक्ट कीजिए जो आप डेटाबेस एसक्यूएल सर्वर इंस्टॉल करते समय जो आप दिए होंगे। आइटोरियन पीसी हुआ यहाँ पे मेरा। और फिर यहाँ पे डेटाबेस नेम में आप स्कूल सेलेक्ट कर सकते हैं जो हम लोग बनाए थे। जब ये हो गया आप यहाँ से कनेक्शन अपना टेस्ट कर सकते हैं और कनेक्शन मेरा सही है, आप, आप यहाँ पे ओके क्लिक कीजिए और आप देखिएगा अभी आपके लिए यहाँ पे एक कनेक्शन स्ट्रिंग आएगा। ये Entity कनेक्शन स्ट्रिंग है जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे तीन चीज़, एक सी एस डी एल फाइल और एस एस डी एल फाइल और यहाँ पे एम एस एल फाइल, और ये नॉर्मल कनेक्शन स्ट्रिंग यहाँ से आप देख सकते हैं जो हम लोग दूसरे किसी वेब प्रोजेक्ट में हम लोग जो कनेक्शन स्ट्रिंग देखते हैं। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक करते हैं और अब आप देखिएगा यहाँ पे आपके लिए एक एसक्यूएल स्क्रिप्ट आपके लिए डी डी एल जनरेट होगा। इस एसक्यूएल स्क्रिप्ट को हम लोग डेटाबेस पे रन कराएंगे जो हम मेरे लिए टेबल और उसका रिलेशनशिप सेटअप करेगा। यहाँ पे हम फिनिश करेंगे और ये आप देख सकते हैं आपके लिए एक यहाँ पे स्क्रिप्ट तैयार है। आप यहाँ पे टोटल देख सकते हैं जो हम लोग मॉडल पे सेटअप किए हैं, उसका फील्ड सब बनाया है, आईडी, नेम, डेस्क, सब चीज़ यहाँ पे आपको मिलेगा इस स्क्रिप्ट फाइल में। यहाँ पे आप राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप एग्जीक्यूट ऑप्शन देखिएगा, इसको आप क्लिक कीजिए और ये आपका टेबल बनाएगा। आप यहाँ से कनेक्शन को कनेक्ट कर दीजिए ताकि वहाँ पे आपके लिए टेबल बन सके। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका क्वेरी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर गया। अभी आप SQL server management studio खोलिए और आप यहाँ पे रिफ्रेश कीजिए, आप देखिएगा यहाँ पे आपके लिए टेबल बन के तैयार है। तो अब टाइम है हम लोग का इस एप्लीकेशन को जो हम लोग सेटअप किए हैं इसमें कुछ नया कंट्रोलर ऐड करना, उसका व्यू ऐड करना, कुछ डेटा इंसर्ट करके चेक करना। इसके लिए हम लोग चलेंगे सबसे अभी और हम लोग कंट्रोलर ऐड करेंगे। तो कंट्रोलर ऐड करने के लिए सॉल्यूशन एक्सप्लोरर में जाइए, कंट्रोलर पे राइट क्लिक कीजिए, ऐड पे जाइए और कंट्रोलर पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे हम लोग स्टूडेंट कंट्रोलर पहले ऐड करेंगे, इसलिए यहाँ पे स्टूडेंट आप टाइप कीजिए। टेम्पलेट में आप MVC controller with read write action and views using EF आप सेलेक्ट कीजिए। मॉडल क्लास में आप यहाँ पे स्टूडेंट देख सकते हैं, इसको सिलेक्ट कीजिए और डेटा कंटेक्स्ट क्लास में आप सेलेक्ट कीजिए यहाँ पे मॉडल वन कंटेनर।
और यहाँ पे ऐड क्लिक कीजिए। ये आपके लिए एक कंट्रोलर ऐड करेगा स्टूडेंट नेम का और उसका अलग अलग व्यूज़ डेटा इंसर्ट करने के लिए, अपडेट करने के लिए, डिलीट करने के लिए, ये सब व्यूज़ भी आपके लिए क्रिएट करेगा। आप देख सकते हैं एक कंट्रोलर स्टूडेंट कंट्रोलर ऐड हुआ और इसका डिफरेंट व्यूज़ भी यहाँ पे क्रिएट हो गया। अभी हम लोग मार्क कंट्रोलर ऐड करेंगे। इसके लिए फिर कंट्रोलर पे राइट क्लिक कीजिए, ऐड पे जाइए कंट्रोलर पे और यहाँ पे मार्क टाइप कीजिए। फिर यहाँ पे मॉडल क्लास में आप मार्क सेलेक्ट कीजिए और कंटेक्स्ट में आप सेलेक्ट कीजिए मॉडल वन कंटेनर और ऐड क्लिक कीजिए। ये एक नया मार्क कंट्रोलर आपके प्रोजेक्ट में ऐड करेगा और उसका डिफरेंट व्यूज़ भी ऐड करेगा। और ये अब आप देख सकते हैं अपने प्रोजेक्ट में आपका मार्क कंट्रोलर ऐड हो गया और इसका डिफरेंट व्यूज़ भी ऐड हो गया। तो चलिए अब हम लोग अपने प्रोजेक्ट को पूरी तरह से सेटअप कर चुके हैं। चलिए अब रन करते हैं और देखते हैं कुछ डेटा इंसर्ट करके। सबसे पहले हम लोग मार्क में इंसर्ट करेंगे डेटा और देखें कि रियल में जो हम लोग एसोसिएशन बनाते समय जो फॉरेन की हम लोग सेटअप किए थे वो काम कर रहा है कि नहीं। यदि वो काम करता रहेगा तो मार्क Entity में हम लोग वैल्यू इंसर्ट नहीं कर सकते हैं बिना किसी, यदि स्टूडेंट में कोई वैल्यू नहीं हो तो। यदि स्टूडेंट Entity में यानी टेबल में कुछ वैल्यू है तब ही हम मार्क्स उसका इंटर कर सकते हैं। और आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं हम लोग का प्रोजेक्ट अभी रन करा है। चलिए हम लोग मार्क कंट्रोलर में नेविगेट करते हैं। इसके लिए हम यहाँ मार्क टाइप करेंगे और इंटर प्रेस करके उस कंट्रोलर पे जाएंगे और हम यहाँ पे आ गए। चलिए कुछ नया रिकॉर्ड क्रिएट करते हैं यहाँ पे। इसके लिए क्रिएट न्यू पे क्लिक कीजिए और सब्जेक्ट दीजिए आप मैथमेटिक्स और इसमें मार्क्स दीजिए आप और आप इसको क्रिएट करने का कोशिश कीजिए। आप यहाँ पे देखिएगा एक error message, the student ID field is required, means हमको एक स्टूडेंट पहले चाहिए तभी हम उसका मार्क्स इंटर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टूडेंट एंट्री करते हैं। इसके लिए स्टूडेंट में जाइए और फिर यहाँ क्रिएट न्यू पे क्लिक करके आप एक नया स्टूडेंट एंट्री कीजिए और क्रिएट पे क्लिक कीजिए और ये नया रिकॉर्ड आपका एंट्री हो गया। आप यहाँ से एडिट, डिटेल्स, डिलीट ये सब एक्शन आप यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं। चलिए हम लोग मार्क इसका एंट्री करते हैं, क्रिएट न्यू और यहाँ पे आप मैथमेटिक्स 87 और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट आपका पॉपअप हो रहा है। स्टूडेंट सेलेक्ट कीजिए, क्रिएट पे क्लिक कीजिए और ये आपका रिकॉर्ड ऐड हो गया। तो हम लोग इस वीडियो में पहले हम लोग मॉडल बनाए, मॉडल से डेटाबेस क्रिएट किए, फिर हम लोग उसका प्रॉपर कंट्रोलर क्रिएट किए, उसका व्यूज सेटअप किए और हम लोग प्रोजेक्ट को रन करके देख सकते हैं अब कि मेरा प्रोजेक्ट कंप्लीटली रन कर रहा है।